Good afternoon dear students. आज के इस वीडियो में मैं आपको QUESTIONS AND ANSWERS बताने जा रही हूँ जो मैंने लास्ट वीडियो अपलोड किया था, जिसमें मैंने आपको पढ़ाई थी एक मॉरल स्टोरी जिसका टाइटल था the tortoise and the bird. सबसे पहले QUESTIONS AND ANSWERS पढ़ने से पहले मैं आपको वर्ड्स और उनके मीनिंग्स बताती हूँ जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स उसमें आ गए जो आपके एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। Number one is mockingly. Mockingly का मतलब होता है तंज से, मजाक से। That is making fun of something. Number two shabby. Shabby मतलब खस्ता हाल, जिसकी हालत बुरी हो, जो दिखने में बहुत ख़राब हो, in a bad condition. Number three twigs. Twigs मतलब टहनियाँ, छोटे छोटे टहनियों का जो नेस्ट बना था, twigs. Small thin branches. Next is crude. Crude का मतलब होता है खाम। That doesn't show a lot of skill, जो बहुत बेसिक बनाया गया हो, जो बहुत सिंपल बनाया गया हो। नेक्स्ट is accommodate. Accommodate का मतलब होता है जगह देना, एडजस्ट करना। होम। होम का मतलब घर होता है, हाउस का मतलब मकान। एंड पैथेटिक मीन्स काबिल रहम या काबिल अफसोस, पिटीफुल और misfortunate. Question number one, why did the tortoise make fun of the bird's nest? Tortoise ने, कछुए ने परिंदे के नेस्ट का, परिंदे के घोंसले का मजाक क्यों उड़ाया? The tortoise made fun of the bird's nest because it was not as strong as the shell and was looking shabby and pathetic. Tortoise ने परिंदे के नेस्ट का मजाक इसलिए उड़ाया क्योंकि उसके हिसाब से वो उतना स्ट्रांग, उतना मजबूत नहीं था जितना मजबूत टॉर्टोइज का होम यानी कि उसका शेल होता है। And was looking shabby and pathetic. ये शैबी बहुत, इसकी हालत बहुत ख़राब लग रही थी क्योंकि ये ब्रोकन ट्विग्स का बना था। एंड वॉज पैथेटिक। पैथेटिक मतलब जो दिखने में बहुत ही गंदा हो। Number two, what did the bird reply the tortoise? जब टॉर्टोइज ने बर्ड का, बर्ड के नेस्ट का मजाक उड़ाया तो इतनी बातें बोली कि आपका जो नेस्ट है वो छोटी छोटी ट्विग्स का, लकड़ियों का बना हुआ है, टूटी हुई ब्रांचेस का बना हुआ है, इसकी हालत बहुत ही ख़राब है और ये उतना स्ट्रांग नहीं है जितना मेरा शेल है। तो उस पर बर्ड ने क्या रिप्लाई किया? The bird replied the tortoise that no matter my nest is made of broken twigs and looks crude, but I built it and am so happy and as it can accommodate my friends and relatives as well.
बर्ड ने रिप्लाई किया tortoise को that no matter, भले ही मेरा जो नेस्ट है वो टूटी हुई लकड़ियों का बना है और दिखने में बहुत ही ख़राब लगता है, बट I built it, लेकिन मैंने अपनी मेहनत से खुद बनाया है। And I am so happy as, और मैं बहुत खुश भी हूँ क्योंकि it can accommodate, ये पनाह दे सकता है, जगह दे सकता है मेरे साथ साथ मेरे फ्रेंड्स को, मेरे दोस्तों को और मेरे रिश्तेदारों को भी। Question number three, what's the home of the tortoise? कछुए का घर, इस कहानी से क्या पता चलता है कि कछुए का घर कौन सा है? The home of the tortoise is its shell. कछुए का जो आउटर शेल होता है वही इसका घर है। Question number four, what is the difference between a home and a house? आप डिफरेंस बताइए, फ़र्क क्या है एक होम, एक घर में और एक मकान के बीच में फ़र्क क्या है? A house is a building and when a family moves in, a house, house तब तक, मकान तब तक सिर्फ एक बिल्डिंग होती है। And when a family moves in, और जब फैमिली एक फैमिली मेम्बर्स जो होते हैं, एक फैमिली इस घर, इस बिल्डिंग के अंदर जाती है, इस हाउस के अंदर जाती है, मकान के अंदर रहने जाती है, मेक it a home, वो इसको घर बनाती है बाय लिविंग टुगेदर हैप्पीली, एक साथ खुशी से रहकर वो एक मकान को घर बनाती है। Question number five, last question है, what is the moral of the story? ये जो story the tortoise and the bird आपने पढ़ा, इसका मकसद क्या है, ये हमें कौन सा लेसन देती है? The moral of the story is a crowded hut is better than a lonely mansion. एक छोटा सा झोंपड़ा एक बड़े से महल से भी बेटर है। एक छोटा सा झोंपड़ा जिसमें एक, या झोंपड़ी आप बोल सकते हो, छोटा सा घर जिसमें क्राउडेड, क्राउडेड मतलब जिसमें बहुत फैमिली मेम्बर्स रहते हों खुशी से, वो बेटर होता है लोनली मैंशन। मैंशन मतलब कोई महल, कोई पैलेस, लेकिन उसमें कोई अगर ना रहता हो, उससे बेटर खाली पैलेस से बेटर है एक हट जिसमें बहुत सारे फैमिली मेम्बर्स प्यार से रहते हों।